उत्रप्रदेश के राय बरेली के जोगतपूर थाना इलाके से वाइरल वीडियो के मामले में एक नया मोड आ गया है पीडित यूवक से समाजवादी पार्टी के रास्ट्य अध्यक्ष अखलेश यादव ने मुलाकात की अखलेश ने पीडित यूवक की मा को एक लाग रुपे का चेक और 21,000 रुपे नगत दे कर उनकी आर्थिक मदद की पीडित परिजनों की मुलाकात शेत्री विधायक मनोश गुमार पांडे ने अखलेश यादव से करवाई बतादे की राय बरेली में एक दलित यूवक का वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें आरोपी शक्स दलित यूवक के साथ मार पीट कर उससे अपना पैर चटवाते हुए दिखता है दो मिनिट तीस सेकेंड के इस वीडियो में लड़का जमीन पर बैठा है और उसने अपने कान को पकड़ रखे हैं आरोपी मोटर साइकल पर बैठा है और अपना पैर चटवा रहा है इस घटना को लेकर शेत्री विधायक मनोश कुमार पांडे ने परीजनों को मंगलवार को सुबर अपने लोगों के साथ लखनों बुलवाया जहां उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री अखलेश यादव से उनकी मुलाकात कराई एस दोरान अखलेश यादव ने भी परीजनों की पूरी मदद करने का वादा किया अखलेश यादव की मुलाकात के बाद अम मामले में नई राशनेतिक अटकलों को भी चर्म दे दिया है जहां अब तक लोगों को सहानुभुती पीडित पक्ष की तरफ थी वहीं अखलेश के मिलने के बाद अब आने वाले समय में मामले को लेकर राशनेतिक दुन्द भी देखने को मिल सकता है इस गटना के वाइरल वीडियो की पूस्टी भी हो गई वीडियो 10 अपरेल का बताया चौरा हाहे जिसमें दिखने वाला पीडित युवक जगतपूर कस्वा का रहने वाला है वीडियो के आदार पर सभी आरोपी छात्रों की पहचान हो गई है सभी आरोपी को पोलिस हिरासत में लिया गया है उन्हें नियाई बोर्ड के सामने प्रस्तुत किया जाएगा वीडियो को लाइक और शेयर करें रदुभाशी से जुने के लिए चेनल को सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूले